जय हिंद दोस्तों। तो आइए दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज हम आप लोगों को फिर से बताने वाले हैं गणित का वायरल प्रश्न। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी Class 10th में हैं और 2024 में एग्जाम देने वाले हैं, ध्यान दीजिएगा, अगर 2024 में एग्जाम देने वाले हैं और आपका एग्जाम 16 फरवरी को है, जिनका भी एग्जाम 16 फरवरी को है, जितने भी स्टूडेंट का एग्जाम 16 फरवरी को है, ये गणित का वायरल प्रश्न जरूर देखकर जाइएगा। अगर आपका भी सपना है कि गणित में हम 100 में 100 बनाकर आएँ, और जो स्टूडेंट डरते हैं, गणित के नाम सुनकर डरते हैं और उनको ये लगता है कि इस बार गणित में हमको अच्छा नंबर नहीं आएगा या क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाएगा, कैसे बनाएंगे, तो अब आप लोगों को बिल्कुल नहीं घबराना है। ऑब्जेक्टिव का शानदार क्लास दे रहे हैं, बहुत सारे वीडियो हम बना चुके हैं, जाकर उसको देख लीजिए। अभी आपका जो चल रहा है, जो स्टूडेंट मेरे साथ जुड़े होंगे उनको पता होगा, अभी हमारा क्लास चल रहा है लघु उत्तरीय प्रश्न का। किसका चल रहा है? लघु उत्तरीय प्रश्न का, ठीक है। और आप सभी को पता है कि लघु उत्तरीय प्रश्न कितना पूछा जाता है, 30 क्वेश्चन रहता है। इसमें आपको केवल 15 क्वेश्चन बनाना है और प्रत्येक क्वेश्चन 2 नंबर का रहता है, यानी कि 30 नंबर। 30 नंबर आपका यहाँ से पक्का पक्की हो गया, तो पास तो यहीं से कर गए ना, तो टेंशन खत्म हो गया ना। अगर ये लघु उत्तरीय प्रश्न, पूरा लघु उत्तरीय प्रश्न जितना भी बता रहे हैं, ये सारा क्वेश्चन अगर बना लेते हैं तो आपका 30 नंबर यहीं से आ गया। तो अब आप लोगों को डरना नहीं है, मेरे साथ जुड़े रहिए अंत तक, एग्जाम तक, और सारा क्वेश्चन करके जाइए, ठीक है। और जितना भी क्वेश्चन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोगों को बिल्कुल भी घबराना नहीं है। सारा क्वेश्चन जो है हम कॉन्सेप्ट वाइज और ट्रिक के साथ हम समझाते हैं, चाहे वो ऑब्जेक्टिव हो या सब्जेक्टिव, ठीक है। तो इससे पहले हम छब्बीस पच्चीस तक क्वेश्चन बता दिए हैं, आज हम क्वेश्चन नंबर 26 से श्री गणेश करते हैं। अगर आपसे बनता है क्वेश्चन तो वीडियो रुका दीजिए, रुकाने के बाद पहले क्वेश्चन बनाइए और आंसर कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 26 काफ़ी आसान है और क्वेश्चन क्या रहा है कि हल करें रूट अंडर तेरह माइनस एक्स स्क्वायर बराबर एक्स प्लस फाइव। तो करना क्या है, देखिए सबसे पहले हम लिखेंगे हल, ठीक है। सबसे पहले हमको हल लिखना है, ठीक है। हल में क्या करेंगे, पहले ये लिखेंगे जो लिखा गया है तेरह माइनस एक्स स्क्वायर बराबर है एक्स प्लस पाँच। हम क्या करते हैं, दोनों तरफ वर्ग कर लेते हैं, दोनों तरफ वर्ग करने पर, वर्ग करने पर। अब ये वर्ग क्यों किए हैं, ये भी आपका सवाल होना चाहिए, वर्ग क्यों किए सर? तो वर्ग इसलिए किए क्योंकि यहाँ पर जो है ना रूट है, तो रूट को हटाने के लिए हमेशा हम वर्ग ही करेंगे, ठीक है। चलिए तो वर्ग करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, रूट कैंसिल हो जाएगा, तो ये बचेगा तेरह माइनस एक्स स्क्वायर बराबर यहाँ पर आ जाएगा वर्ग, यानी स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है, आ गया। अब देखिए ये आपका हो गया तेरह माइनस एक्स स्क्वायर बराबर, ये आ गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर। क्या होता है, A square plus B square, पाँच का स्क्वायर पच्चीस प्लस टू ए बी यानी पाँच दूना दस एक्स।
क्लियर है ना? अब आपको यहाँ से सॉल्व करना है, क्या करना है ध्यान दीजिएगा। देखिए सबसे पहले आप क्या कीजिए कि तेरह माइनस एक्स स्क्वायर, ये जो प्लस में एक्स स्क्वायर है ना, बराबर के इस पार लाएंगे तो ये माइनस में एक्स स्क्वायर हो जाएगा, प्लस में पच्चीस है बराबर के इस साइड लाएंगे माइनस में आ जाएगा, ये प्लस में दस एक्स है बराबर के इस साइड लाएंगे माइनस में, बराबर जीरो कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन यहाँ से आपको सॉल्व करना है, कैसे, minus x square minus x square वाले को पहले लिखेंगे तो ये आ जाएगा आपका माइनस में दो एक्स स्क्वायर, ठीक है। फिर एक्स वाला लिखेंगे तो माइनस में दस एक्स, उसके बाद देखिए यहाँ पर प्लस में तेरह है, ध्यान दीजिए यहाँ प्लस में तेरह है और माइनस में पच्चीस है, तो क्या आ जाएगा ध्यान दीजिएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस में बारह बराबर जीरो। देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि टू एक्स स्क्वायर माइनस दस एक्स माइनस बारह जो ये समीकरण दिया गया है, इस समीकरण में दो भी कॉमन है और माइनस भी हम कॉमन लेंगे, ठीक है। तो माइनस में दो कॉमन ले लेते हैं तो ये आ जाए आ जाएगा एक्स स्क्वायर, ठीक है, माइनस है तो प्लस हो जाएगा, दो पंचे दस यानी पाँच एक्स हो जाएगा और ये प्लस दो छः के बारह बराबर जीरो। अब देखिए इसको हम फ्रेश करके लिखेंगे, चूंकि ये माइनस दो जो गुना में है बराबर के इस साइड जीरो के बट्टा में डालेंगे तो जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो ये तो कैंसिल ही हो गया, तो हम क्या करते हैं एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस छः बराबर जीरो ये लिख दिए हैं। अभी आपका गुणनखंड हो गया। अब गुणनखंड तो आप लोगों को बनाने के लिए आता ही होगा, अगर नहीं आता है तो समझिए आप लोग अभी गणित में बहुत कमज़ोर हैं, ये आपको आना चाहिए, ठीक है। फिलहाल हम आपको बताएंगे, प्रयास करेंगे, समझ जाइएगा। देखिए पहली संख्या और तीसरी संख्या को गुना करते हैं तो बीच वाली संख्या हम पुराते हैं, तो छः को हम इस तरह से तोड़ेंगे कि बीच वाली संख्या पुर जाए, ठीक है। तो हम करेंगे एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री एक्स प्लस में टू एक्स प्लस सिक्स बराबर जीरो। अब यहाँ पर देख लीजिए कि बीच में पाँच एक्स जो है इसको दो भाग में इस तरह से तोड़े हैं, तीन एक्स प्लस दो एक्स भी हो गया और तीन दूना छः भी हो गया, हो गया ना। अब आइए यहाँ पे इसको हम सॉल्व करते हैं, ठीक है। कैसे सॉल्व होगा ध्यान दीजिएगा, ठीक ना। तो ये काफ़ी शानदार क्वेश्चन है और इस तरह से आप बनाइएगा एग्जाम में ना, तो आपका दो नंबर यहाँ से पक्का पक्की हो जाएगा, ठीक है। चलिए कैसे बनेगा ध्यान दीजिए। करना क्या है, सबसे पहले आपको जो समीकरण दिया गया है इसको लिख लीजिए, दो दो का कॉमन लीजिए, तो दोनों में क्या कॉमन है, एक्स कॉमन है, तो ये आपका हो गया एक्स प्लस थ्री। फिर इधर आपका क्या कॉमन है, दो कॉमन है, तो यहाँ पर आ गया x plus three equal zero. अब देखिए दोनों जगह क्या है, सेम है, दोनों जगह सेम सेम है, तो एक बाहर कर लीजिए, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा एक्स प्लस थ्री इंटू आपका बच गया क्या, तो बच गया एक्स और प्लस में दो, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा एक्स प्लस में दो बराबर में जीरो। अब देखिए दोनों के बराबर में जीरो है तो हम अलग अलग जीरो करते हैं, तो x plus three equal zero, ठीक है, और एक आपका यहाँ से आ जाएगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ये आपका यहाँ से एक आ जाएगा तो ये आपका आ जाएगा एक एक्स प्लस दो इक्वल जीरो, ठीक है। देखिए यहाँ से आपका आ जाएगा एक्स बराबर प्लस का तीन बराबर के उस साइड जाएगा तो माइनस का तीन, एक तो ये आंसर हो गया, और एक्स बराबर प्लस दो को बराबर के उस साइड ले जाएंगे माइनस का दो, यानी दो आंसर यहाँ से निकल गया, ठीक है। एक तो निकल गया एक्स बराबर माइनस तीन और एक्स बराबर माइनस दो, और यही आपका क्या आ गया, आंसर आ गया, ठीक है। हमको पूछ रहा था हल करने के लिए, हल हो गया, आंसर आप लोगों को लिख देना है, ठीक है। और इस तरह से आपका यहाँ से दो नंबर पक्का पक्की हो गया। क्लियर है ना? उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। समझ में अगर नहीं आ रहा है तो वीडियो को रुकाइए एक बार और उस चीज़ को फिर से देखिए ना। वीडियो देखने का यही तो फायदा है ना। अब मान लीजिए हम बोल दिए हैं, ये रिकॉर्डेड हो गया है, रिकॉर्डेड होने के बाद आप इसको बार बार देख सकते हैं, ठीक है ना। चलिए एक बार में नहीं समझे दो बार देखिए, लेकिन देखना है। अगला Question देखिए, Question नंबर है सत्ताईस, काफी शानदार और सुंदर Question है। क्या रहा है कि 3.5 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, सबसे पहले जो दिया गया है उसको लिख लीजिए। आर बराबर कितना है, 3.5 सेंटीमीटर, ठीक है, ये हमको दे दिया, अच्छी बात है। अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, आप जानते हैं कि अर्धगोले का जो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है, आप लोग लिख लीजिए, अगर आप लोगों को पता है तो अच्छी बात है, नहीं तो आप लोग नोट करते चलिए। अर्धगोले का वक्र पृष्ठ का जो क्षेत्रफल होता है दोस्तों वो क्या होता है, वो होता है टू पाई आर स्क्वायर. क्या होता है, टू पाई आर स्क्वायर, ठीक है, two pi r square. Note कर लीजिए जल्दी से, ये फॉर्मूला ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। बाकी एक Question तो यहाँ पर आपका खत्म हो गया, देख लीजिए। अब आपको क्या करना है, टू पाई आर स्क्वायर है ना, आर का मान पता है दो गुना पाई का मान कितना रखना है बाईस बट्टा सात, आर का मान कितना है थ्री पॉइंट फाइव गुना थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है। चलिए दशमलव उड़ाते हैं, नीचे दस आएगा, ये दशमलव उड़ाएंगे नीचे दस आएगा, सात से काटेंगे, ध्यान दीजिएगा, सात से काटेंगे, सात पचम पैंतीस होता है, पाँच दूना दस होता है, दो से काटेंगे ग्यारह बार में कट गया। अब देखिए दो से काटेंगे, दो पंचे दस होता है, पाँच सत्ते पैंतीस होता है। अब देखिए यहाँ क्या बच गया, ग्यारह गुना सात यानी ग्यारह सत्ते सतहत्तर, और क्षेत्रफल निकाल रहे हैं और सेंटीमीटर में है तो ये आपका आ जाएगा वर्ग सेंटीमीटर, सतहत्तर वर्ग सेंटीमीटर, और यही आपका आंसर रहा। और इस तरह से आप बनाएंगे तो आपका दो नंबर यहाँ से पक्का पक्की हो गया। लघु उत्तरीय प्रश्न के लिए आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। अगर आप भी Class 10th के स्टूडेंट हैं, गणित में कुछ भी नहीं पढ़े हैं, 16 फरवरी को एग्जाम है, तो ये सारा Question करके जाइए, आप भी गणित में टॉप करेंगे, ठीक है। समझ गए ना? बस आप लोगों को करना क्या है, केवल आपको रिवीजन करना है, जितना भी हम बता रहे हैं सभी Question का एक बार रिवीजन कर लीजिए। बाकी अगला Question देखिए, Question नंबर अट्ठाईस है, काफी सुंदर Question है, लॉलीपॉप वाला Question है। क्या रहा है एक तार वृत्त के रूप में है जिसकी त्रिज्या जो है वो चौरासी सेंटीमीटर है। उस वर्ग की भुजा ज्ञात करें, वर्ग की भुजा ज्ञात करें जो इस तार को मोड़कर बनाया गया है। दोस्तों हम बता दें, अगर मान लीजिए एक गिलास पानी है, ठीक है, एक गिलास पानी है, मान लीजिए इसमें दो लीटर पानी है। इस बार जो है ये बर्तन जो है ये बेलन आकार में है, लेकिन हम कह रहे हैं कि वृत्त के आकार में बर्तन है और उसमें भी जो है दो लीटर पानी है। तो आप कहिएगा कि जो बेलन का आयतन होगा वही तो इस वृत्त का भी आयतन होगा, ठीक है। मतलब कह सकते हैं, एक एग्जाम्पल के माध्यम से हम बता रहे हैं, क्योंकि मात्रा दोनों में सेम है, ठीक है, इसमें भी दो लीटर इसमें भी दो लीटर। तो उसी तरह से अगर कोई तार है और वो वृत्त के रूप में मोड़ा गया है और उसी तार से हम अगर वर्ग बनाते हैं तो हम कहेंगे कि दोनों का जो परिधि होगा वो बराबर होगा। समझ रहे हैं इन चीज़ों को? बिल्कुल। तो ये कैसे होगा समझिएगा, तो आप लोगों को समझना है। तो ये चीज़ होगा, आप कैसे करेंगे समझिए। तो सबसे पहले आपको लिखना है, माना कि वर्ग की प्रत्येक भुजा कितना है, ए सेंटीमीटर है। कितना है, ए सेंटीमीटर है। तो हम लिखेंगे यहाँ से, यहाँ पर आप हल लिख लीजिए, ठीक है, हल कर दीजिए। माना माना वर्ग की प्रत्येक भुजा, माना वर्ग की, माना वर्ग की प्रत्येक भुजा, प्रत्येक भुजा कितना है, ए सेंटीमीटर है। कितना है, ए सेंटीमीटर है, ठीक है, ये आपको लिख देना है, हो गया। अब वर्ग का परिमाप जो है वो बराबर होगा वृत्त के परिमाप के, ये आपको समझ में आ गया होगा। तो हम नीचे से लिखेंगे, इसीलिए वर्ग का, वर्ग का जो परिमाप होगा, वर्ग का परिमाप वो बराबर हो जाएगा किसके, वृत्त के परिधि के, क्योंकि वही परिमाप और परिधि वही हो गया, वृत्त के परिधि। आप जानते हैं वर्ग का परिमाप क्या होता है, तो ये आपका होता है फोर ए। क्या आता है, फोर ए बराबर वृत्त का परिधि क्या आता है, टू पाई आर आता है, ठीक है। अब समझिए, फोर ए बराबर दो गुना पाई का मान क्या रखेंगे, बाईस बट्टा, नहीं कुछ बोला है तो बाईस बट्टा सात। आर का मान देखिए ये वृत्त का है ना, तो वृत्त का त्रिज्या दे दिया है चौरासी सेंटीमीटर, तो चौरासी लिख दीजिए, काट लीजिए यहाँ से, सात एकम सात, सात दूनी चौदह, ठीक है, बारह से चौरासी होता है। चार से काटेंगे, चार तिया बारह, तीन दूनी छः, और इधर हो गया कितना बाईस। तो कर लीजिए यहाँ से, तो यहाँ से जब आप गुना करिएगा तो छः गुना बाईस करिएगा तो छः दूनी बारह, छः दूनी बारह एक तेरह, ये आ गया आपका ए बराबर, और ये इतना सेंटीमीटर है। ए किसको माने हैं, तो ए माने थे कि प्रत्येक वर्ग की भुजा है ए सेंटीमीटर, और हमसे पूछ भी रहा है तो उस वर्ग की भुजा ज्ञात करें तो भुजा निकल गया 132 सेंटीमीटर, और यही आपका आंसर हो गया, और यहाँ से आपका दो नंबर पक्का पक्की हो गया। क्लियर है ना, उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। आइए अगला Question देखिए, Question नंबर है अट्ठाईस हो गया, अब उनतीस, ठीक है, Question नंबर उनतीस काफी शानदार Question है। Question नंबर उनतीस है, कह रहा है सिद्ध करें कि बिंदुएं तीन कॉमा तीन, ए कॉमा जीरो और जीरो कॉमा बी संरेखी हैं। तो संरेखी है तो इसका मतलब ये हो गया कि इसका जो क्षेत्रफल होगा वो जीरो होगा। तो आपसे पूछ रहा है कि सिद्ध करना है कि ए बट्टा ए प्लस एक बट्टा ए प्लस एक बट्टा बी बराबर एक बट्टा तीन होता है या नहीं। आइए सॉल्व करते हैं। काफ़ी शानदार Question है। सबसे पहले जो दिया गया है यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये हमारा हो गया एक्स वन, ये वाई वन, ये एक्स टू, ये वाई टू, ये एक्स थ्री और ये वाई थ्री। अब आपको लगाना क्या है, त्रिभुज का क्षेत्रफल। चलिए लगाते हैं त्रिभुज का क्षेत्रफल। ठीक है, क्या होता है, एक बट्टा दो X one Y three minus Y two minus Y three plus X two Y three minus Y one plus X three Y one minus Y two, ये होता है। ठीक है, तेईस इकतीस बारह हम आपको बताए थे। अब क्या करना है, क्योंकि ये संरेख है तीनों बिंदु, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो हो जाएगा। चलिए अच्छी बात है, हो गया। एक बट्टा दो, एक्स वन कितना है तो एक्स वन है थ्री, वाई टू कितना है जीरो माइनस वाई थ्री कितना है बी। सॉल्व करते जाइएगा, ऊपर में सारा चीज़ लिखा गया है, यहाँ पर देखते जाइएगा। एक्स टू कितना है तो एक्स टू दिया गया है ए, ठीक है, एक्स टू कितना है ए, वाई थ्री कितना है बी माइनस वाई वन कितना है थ्री, ठीक है, उसके बाद प्लस एक्स थ्री कितना है तो जीरो, बाकी अंदर में कुछ भी हो जीरो को जीरो से गुना करते हैं जीरो ही होता है। चलिए सॉल्व करते हैं, जीरो बराबर एक बट्टा दो, ठीक है, अंदर में क्या आ जाएगा आपका देख सकते हैं, तो जीरो में से माइनस बी को माइनस करेंगे तो माइनस बी और माइनस बी को तीन से गुना करेंगे तो माइनस थ्री बी हो जाएगा। चलिए कोई दिक्कत नहीं, प्लस ए को बी से गुना करेंगे ए बी हो जाएगा और माइनस थ्री को ए से गुना करेंगे माइनस थ्री ए हो जाएगा, बाकी ये तो जीरो ही हो गया तो उसको छोड़ दीजिए। ठीक है, अब आपको यहाँ से सॉल्व करना है, कैसे ध्यान दीजिए। यहाँ पर आप एक चीज़ और कर सकते हैं और नहीं तो आपको यहाँ से सॉल्व करना होगा, कैसे ध्यान दीजिए। ये जो दो है ना, ये दो जो है ना, ये ऐसे भी कर सकते हैं, जीरो बराबर माइनस थ्री बी प्लस में ए बी माइनस में थ्री ए और पूरे के बट्टा में दो, यहाँ बट्टा में कुछ नहीं, एक क्रॉस गुना करेंगे तो जीरो को दो से गुना करेंगे तो जीरो हो जाएगा, तो ये आपका क्या बच गया, माइनस में थ्री बी माइनस में थ्री ए प्लस में ए बी बराबर जीरो। ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा, माइनस में थ्री बी माइनस में थ्री ए बराबर हम कर लेते हैं माइनस में ए बी, बराबर के उस साइड कर दिए हैं। ठीक है, देखिए इधर हम क्या करते हैं, माइनस में थ्री कॉमन लेते हैं, माइनस में थ्री कॉमन लेंगे तो ये आपका आ जाएगा बी, या ऐसे भी लिख सकते हैं A plus B, A plus B बराबर माइनस में ए बी। ठीक है, अब देखिए माइनस से माइनस कैंसिल, अब यहाँ से आपको सॉल्व करना है, कैसे ध्यान दीजिएगा। ये थ्री जो गुना में है ना, हम बराबर के उस साइड कर देते हैं इसको, या ऐसा करिए, या आप ऐसा कर सकते हैं, एक स्टेप आपको यहाँ पर करना ही होगा।
हाँ चलिए ये थ्री को पहले हम उस साइड कर देते हैं, ठीक है, या ऐसे, हाँ चलेगा। चलिए ऐसे करिए कि यहाँ पर जो लिखा गया है ए प्लस बी बराबर ये आपका आ जाएगा ए बी बट्टा थ्री, ठीक है, ये हो गया। अब देखिए आपको करना क्या है, आपको एक काम यहाँ पर करना ही होगा और वो काम है कि आप इसको उल्टा लीजिए, या तो उल्टा लीजिए या आपको एक स्टेप करना होगा, नहीं तो ऐसा काम करते हैं, छोड़िए, एक स्टेप यहाँ पर करेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा। ये थ्री को रहने दीजिए, ठीक है, ये थ्री को रहने दीजिए और ये जो ए बी है ना इसको हम उस साइड करते हैं, थ्री बराबर ये आ जाएगा ए बी बट्टा ए प्लस बी। चलिए ऐसे करेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर बट्टा में कुछ नहीं तो एक है। अब दोनों को क्या करते हैं, उल्टा देते हैं। देखिए कोई भी काम हम अगर दोनों साइड करते हैं तो बराबर बराबर करेंगे तो सही रहेगा। तो ये आपका हो जाएगा वन बट्टा थ्री बराबर ये आ जाएगा A B A plus B बट्टा ए बी। अब देखिए ये दोनों के बट्टा में ए बी है तो हम अलग अलग करेंगे, तो एक बट्टा थ्री बराबर ए बट्टा ए बी करेंगे तो ए कट जाएगा तो एक बट्टा बी बच जाएगा, बी बट्टा ए बी करेंगे तो एक बट्टा ए आ जाएगा। और यही हमको सिद्ध करना था, तो नीचे से हम लिख देंगे प्रूव्ड, ठीक है, नीचे से प्रूव्ड लिख देना है। और देख लीजिए कि हमसे जो पूछ रहा था एक बट्टा थ्री बराबर एक बट्टा ए प्लस एक बट्टा बी, ये निकल गया और ये आपका आंसर हो गया और यहाँ से आपका दो नंबर पक्का पक्की हो गया, ठीक है। उम्मीद करते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस भी आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। चलिए बस कैलकुलेशन था और कुछ नहीं, और इस टाइप का क्वेश्चन हम बहुत सारा बताए हैं त्रिभुज का क्षेत्रफल वाला, ठीक है ना। आइए तीस नंबर क्वेश्चन है, काफ़ी शानदार क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। और आपको फिर से बता दें कि 16 फरवरी को जब एग्जाम देने के लिए जाइएगा उससे पहले ये सभी क्वेश्चन घोल कर पी जाइए। कह रहा है सिद्ध करें tan square alpha plus cot square alpha plus two बराबर sec square into cosec square. सिद्ध करना है ना, आपको करना क्या है, वही काम करना है, फिर से एल एच एस से आपको स्टार्ट करना है, ठीक है। और एल एच एस में क्या दिया गया है ध्यान दीजिएगा, टेन स्क्वायर अल्फा की जगह हम थीटा ले लेते हैं plus cot square theta plus में दो है, ये दिया गया है। अब इसको सॉल्व कैसे करिएगा, तो इसके लिए आपको करना क्या है ध्यान दीजिएगा, जितना भी चीज़ दिया गया है ना यहाँ पर इसको आप सॉल्व करिएगा। और पहले आपको कैसे करना है ध्यान दीजिए, ये जो दिया गया है ना टेन स्क्वायर थीटा प्लस, देखिए कोट स्क्वायर को हम आपको बताए थे कि आप लिख सकते हैं जैसे कि कोट थीटा बराबर हमारा होता है वन बट्टा टेन थीटा, ये हम आपको पहले भी बहुत बार बता चुके हैं और आप लोग नोट करते जाइएगा। तो जो कोट थीटा है यहाँ पर इसको हम लिख सकते हैं वन बट्टा टेन थीटा, चूँकि स्क्वायर में है, प्लस में दो आ जाएगा, ठीक है। बट्टा में कुछ नहीं तो एक है, यहाँ भी बट्टा में कुछ नहीं तो एक है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, एलसीएम लेना है। तो एलसीएम लेने के बाद क्या आ जाएगा, नीचे में आ जाएगा आपका टेन स्क्वायर थीटा, ठीक है, ऊपर आ जाएगा आपका टेन पावर फोर थीटा, ठीक है, प्लस में वन प्लस में टू टेन थीटा, ठीक है, ये आपका एलसीएम हो गया। अब आप लोग ये नहीं पूछिएगा कि कैसे हो गया, ये एलसीएम है आपका, एलसीएम आप लोगों को आना चाहिए, ठीक है। अब देखिए ये जो सारा चीज़ लिखा गया है ना, ये जो टेन इसको टेन का power four plus one plus two tan theta, ये फॉर्मूला है। ये किसका फॉर्मूला है पता है? चलिए इसको हम थोड़ा एक स्टेप पीछे करते हैं, कैसे ध्यान दीजिएगा। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, टेन स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर अब प्लस टू टेन थीटा लिख सकते हैं। अब बट्टे में क्या है हमारा, टेन स्क्वायर थीटा है। अब ऊपर में देखिए ये हो गया A square plus B square plus two A B है ना, तो इसको हम लिख सकते हैं टेन स्क्वायर थीटा अब प्लस में वन का होल स्क्वायर लिख सकते हैं बट्टा टेन स्क्वायर थीटा, ठीक है, इतना हम लिख सकते हैं। और आपको पता है जब इतना लिख सकते हैं तो one plus tan square theta का फॉर्मूला आता है हमारा सेक स्क्वायर थीटा। क्या आता है? सेक स्क्वायर थीटा, पूरे का स्क्वायर कर लीजिए, अब बट्टे में आपका आ जाएगा टेन स्क्वायर थीटा, आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब एक स्टेप और करते हैं, जो स्क्वायर है ना इसको हम यहाँ पर लिख देते हैं। चलिए ऐसे ये दो बार है ना तो दो बार इसको हम लिख सकते हैं, कैसे ध्यान दीजिएगा, एक स्टेप यहाँ से करेंगे। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं सेक स्क्वायर थीटा गुना सेक स्क्वायर थीटा गुना एक बट्टा टेन स्क्वायर थीटा, ठीक है, ऐसे हम लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जब आप ऐसे लिख सकते हैं तो एक काम और भी कर सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, सेक स्क्वायर थीटा गुना ये जो हमारा सेक स्क्वायर थीटा है ना, इसको आप लिख लीजिए वन बट्टा कॉस स्क्वायर थीटा, ये फॉर्मूला आता है गुना। ये जो टेन स्क्वायर थीटा है ना, ये आ जाएगा यहाँ पर देखिए, ये आ जाएगा आपका साइन स्क्वायर थीटा बट्टा कॉस स्क्वायर थीटा। जब इसको पलटाइएगा तो ये ऊपर जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, नीचे आ जाएगा साइन स्क्वायर थीटा। इसको हम मिटा देते हैं, समझने के लिए बताए थे। अब यहाँ पर समझिए, कॉस स्क्वायर से कॉस स्क्वायर कैंसिल, ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपके लिए आसान हो गया। कैसे ध्यान दीजिए, ये आपका आ गया सेक स्क्वायर थीटा गुना ये एक बट्टा साइन स्क्वायर क्या आता है, तो एक बट्टा साइन थीटा होता है कोसेक थीटा, तो चूंकि स्क्वायर है तो हम लिखेंगे कोसेक स्क्वायर थीटा, और ये आपका आ गया आर एच एस। क्या आ गया? आर एच एस। तो हम लिखेंगे नीचे से, इसीलिए एल एच एस बराबर आर एच एस, ठीक है, और नीचे से आपको प्रूव्ड कर देना है और ये आपका आंसर हो गया। और इस तरह से आपका दो नंबर यहाँ से पक्का पक्की आ गया। ये कैलकुलेशन वाला क्वेश्चन था, लेकिन दो नंबर का क्वेश्चन है, थोड़ा बड़ा दिया गया है, कोई टेंशन नहीं, आप लोगों को रिवीजन कर लेना है। और इस तरह से आपको हम तीस लघु उत्तरीय प्रश्न कंप्लीट कर दिए हैं, कितना? तीस, और आपका यहाँ से तीस नंबर जो है आपका पक्का आ गया, ठीक है। तो जितना भी क्वेश्चन एक से लेकर तीस तक बताए हैं, सभी क्वेश्चन को आपको क्या करना है, रिवीजन कर लेना है जल्दी से जल्दी, और घोल कर पी जाइए। 16 फरवरी को एग्जाम से पहले, 16 फरवरी को एग्जाम से पहले ये सारा क्वेश्चन आप लोगों को बनाकर जाना है। उम्मीद करते हैं आप लोग मेरे साथ इसी तरह से जुड़े रहिएगा और एक एक क्वेश्चन को समझते रहिएगा, ठीक है।
तो जो स्टूडेंट नए हैं, चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।